हर्याना की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें STV हर्याना नीजोस जो सभी तो सदन में अपना उद्भोधन दिया वो अपने आप में इस चनाउतिय भरे विश्व में एक नई आशा जगाने वाला नया उमंग पैदा करने वाला और नया आत्म विस्वास पैदा करने वाला राश्पति जी का उद्भोधन रहा हूँ आत्मा निर्भर भारत की रहा दिखाने वाला और इस दसक के लिए एक मार्ग प्रसस्त करने वाला राष्ट पती जी का उद्भोदन रहा अधेने स्वापती जी मैं राष्ट पती जी का तहें दिल से आभार वेस्त करने के लिए आज आप सब के बिच खड़ा राजसभा में करीब 13-14 घंटे तक 50 से अधिक मान्य सदस्यों ने अपने विचार रखें बहुमुल्य विचार रखें अनेक पहलूओं पर विचार रखें और इसलिए मैं सभी आधनिय सदस्यों का रदय पुर्वक आभार भी व्यक्त करता हूं इस चर्चा को समर्द बनाने के लिए अच्छा होता कि राश्पती जी का भाशन सुनने के लिए भी सब होते तो लोगतंत्र की गरिमा और बढ़ जाती हैं और हम सब को कभी गिलान सिक्वा न रहता हैं कि हमने राश्पती जी का भाशन सुना नहीं था लेकिन राश्पती जी के भाशन की ताकत इतनी थी कि न सुनने के बावजुद भी बहुत कुछ बोल पाए हैं ये अपने आत्में इस भाशन की ताकत थे उन विचारों की ताकत थी उन आधर्शों की ताकत थी कि जिसके कारण न सुनने के बाद भी बाद पहुँच गई और इसलिए मैं समत्ता हूँ इस भाशन का मुल्डिया अलेक गुना अवत है आदेने समभाती जी जैसे मैंना कहा अलेक चुनावतियों के बीच राश्पती जी का इस दसक का प्रदम भाशन हुआ लेकिन ये भी सही है कि जारे पूरे विश्व पटल के तरफ देखते हैं भारत की युवा मन को देखते हैं तो ऐसा लगता है कि आज भारत सच्चे अर्थ में एक आउसरों की भूमी है अनेक आउसर हमारा इंतजार कर रहे हैं और इसलिए जो देख युवा हो जो देख उत्सा से भरा हुआ हो जो देख अनेक सपनों को लेकर के संकल्प के साथ सिध्धी को प्राप्थ करने के लिए प्रयासरत हो वो देख इन आउसरों को कभी जाने नहीं दे सकता हम सब के लिए ये भी एक अउसर है कि हम आज़ादी के 75 वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं ये अपने आप में एक प्रेरक अउसर है हम जहां भी हो जिस रूप में हो माभारति के संतान के रूप में इस आज़ादी के 45 वे परव को हमने प्रेरा का परव मनाना चाहिए देश को आने वाले वर्षों के लिए तैयार करने के लिए कुछ और कुछ कर गुजरने का होना चाहिए और 2047 में देश जब आज़ादी की सताव भी मनाएं तब हम देश को कहां तक ले जाएंगे इन सपनों को भार भार हमने लेते रहना चाहिए आज पूरे विश्व की नजर भारत पर है भारत से अकेशाय की है और लोगों में एक विश्वास भी है कि अगर भारत ये कर लेगा तुनिया की बहुतिक समस्याओं का समादा वहीं से हो जाएगा ये विश्वास आज दुनिया में भारत के लिए पुड़ा है अधरिये सभापती की है जब मैं अवसरों की चर्चा कर रहा हूँ तब महा कभी मैथिली सांग गुप्त जी की कवीता को मैं उत्कोषित करना चाहूँगा गुप्त जी ने कहा था अवसर तेरे लिए खड़ा है अवसर तेरे लिए खड़ा है फिर भी तु चुपचाप पड़ा है अवसर तेरे लिए खड़ा है फिर भी तु चुक्चाप पड़ा है तेरा कर्मख्षेत्र बड़ा है तेरा कर्मख्षेत्र बड़ा है पल पल है अनमोर अरे भारत उठ अरे भारत उठ आखे खोड़ ये लेकिन मैं सोच रहा था इस कालखंड में 21 विसदी के आरम में अगर उनको लिखना होता तो क्या लिखते मैं कल्पना करता था कि वो लिखते अवसर तेरे लिए खड़ा है तू आत्म विश्वात से भरा पड़ा है तू आत्म विश्वात से भरा पड़ा है हर बाधा हर बाधा हर बंदिश को तोड़ हर बाधा हर बंदिश को तोड़ अरे भारत अरे भारत आत्मंदिर भरता के पत्पर दो आत्मंदिर भरता के पत्पर दो अदरनीय सभापती जी कोरोना के दोरां किस प्रकार की वैश्विक परिस्थित्या बनी कोई किसी की मदद कर सके यह असंभव हो गया एक देश दूसरे देश को मदद न कर सके एक राज्य दूसरे राज्य को मदद न कर सके यहां तक कि परिवार का एक सदस्य दूसरे परिवार की मदद सदस्य की मदद न कर सके वहसा माहोल कोरोना के कारण पादा हुआ भारत के लिए तो दुनिया ने बहुत आशंकाई जपाई थी विश्व बहुत चिंतिक था कि अगर कोरोना के इस महामारी में अगर भारत अपने आपको समान नहीं पाया तो नहीं सरे भारत लेकिन पूरी मानवजात के लिए कितना बड़ा संकट आजाएगा यह आशंकाई सबने जपाई करोडों लोग फ़स जाएंगे लाखों लोग मर जाएंगे हमारे यहां भी डराने के लिए भरपूर बाते भी हुए और यह क्यों हुआ है मेरा सवाल नहीं है क्योंकि एक unknown enemy क्या कर सकता है किसी वह अंदाज नहीं था हर एक ने अपने अपने तरीके से आकलन किया था लेकिन भारत ने अपने देश के नागरिकों की रक्षा करने के लिए एक unknown enemy से और जिसकी कोई पूर्व परवपरा नहीं देख भी ऐसी चीज़ को ऐसे डिल किया जा सकता है इसके लिए ये प्रोटोकल हो सकता है उत पता नहीं था एक नए तरीके से ये नए सूच के साथ हर किसी को चलना था हो सकता है कुछ विदवान सामर्थवान लोग उनको कुछ और विचार हो सकता है लेकिन था ये एक अन्नो नहीं में था और हमें रास्ते भी खोजने थे रास्ते बनाने भी थे और लोगों को बचाना भी था उस समय जो भी इश्वर ने बुद्दी शक्ति सामर्थ दिया इस देश ने उसको करते हुए देश को बचाने में भरसक काम कि आए और आज दुनिया इस बात का घरव कर रही है किस वाकई भारत ने दुनिया के मानुद्यार के रख्षा करने में बहुत बढ़ी एहम भूमे का मेवाई है ये लड़ाय जीतने का यश्च किसी सरकार को नहीं जाता है नकिसी व्यक्ति को जाता है लेकिन हिंदुस्तान को तो जाता है गर्व करने में क्या जाता है विश्व के सामने आप विश्वास के साथ बोलने में क्या जाता है इस देश ने किया है गरीब से गरीब व्यक्ति ले इस बात को किया है उन समय सोशल मीडिया में देखा होगा, फुत्पात पर एक छोटी जोपड़ी लगा करके बैठी हुई एक गुधी मा, बुभी, घर के बाप में जोपड़ी के बाहर दिया चला करके, भारत के शुप के लिए कामना करके। हम उसकी मेडाग उड़ा रहे हैं, उस भावनाओं का मखोड उड़ा रहे हैं, समय हैं, जिसने कभी स्कुन का दरवाजा नहीं देखा था, उसके मन में भी देश के लिए जो भी दिया जला करके भी देश की सेवा कर सकता हूं तो करूँ, इस भाव से किया था, और उसने हुए शक्ति का जागरण किया था, अपनी शक्ति का सामर्था का परिच्य करवाया था, लेकिन उसकी भी मजाग उड़ाने में मजा रहा है, धिरोद करने के लिए कितने उद्धे हैं जी, अब करना भी चाहिए, लेकिन ऐसी बातों में न उर्जे, जो देश के मनुबल को तोड़ते हैं, जो देश के सामर्थ को नीचा आखते हैं, इससे कभी लाब नहीं होता है, हमारे कोरोना वरियर्स, हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स, अब कल्पना कर सकते हैं जी, जिप चारों तरफ भाई कहीं किसी से कोरोना आ जाएगा तो, ऐसे समझ डूटी करना, अपन इस चीज़े नहीं है, इसका गर्वर करना चाहिए, उनका आधर करना चाहिए, और इन सब के प्रयासों का प्रणाम है, कि देश ने आज ये करके दिखाया, हम जड़ा भुदकाल की तरफ देखें, ये आलोचना के लिए नहीं है, उस सित्यों को हमने जिया है, कभी चेचक की बात होती थी, कितना भाई भाल जाता था, पोलियों कितना डरावना लगता था, उसकी वैक्षिन पाने के लिए क्या का मेहनत के नहीं पड़ते थी, कितनी तकलीपे उटानी पड़ते थी, मिलेगा, कब मिलेगा, कितना मिलेगा, कैसे मिलेगा, कहसे लगाए, ये दिन हम मानो जात के कल्जान के लिए बैक्शिन लेकर प्याजा है इतने कम समय में मिशन मोड में हमारे वज्ञानिक भी जुटे रहे ये मानो जात के हितिहास में भारत के योगदान एक गवरव पुर्ण गाता है इसका हम गवरव करें और उसी मेंसे नए आत्मिश्वास की प्रेणा भी जटती है हमने उस नए आत्मिश्वास की प्रेणा को जगाने के ऐसे प्रयासों को आज देश गर्व कर सकता है कि दुनिया का सबसे बड़ा टीका करना भ्यान इसी मेरे देश में चल भारा है विश्व में तींज इकती से चिका करना कहीं हो रहा है तो इसी हम सब की माँ भारती के गोद में हो रहा हूँ और भारत का यह सामर्थ है कहां नहीं पहुंचा है करोना ने भारत को दुनिया के राद रिस्टों में एक नई ताकत दी है जब शुरू आयो पहें कौन सी दवाई काम करेंगी वैक्सिन नहीं थी तो सारा विश्व का ध्यान भारत की दवाईयों पर गया विश्व में फार्मसी के हब के रूप में भारत भर करके आया डेर सो देशों में दवाई पहुंचाने का काम उस संकट काल में भी इस देश ने किया है बानुव जात के रक्षा के लिए इफिशी नहीं इतना ही नहीं इन समय वैक्सिन के सबन में भी है विश्व बड़े गर्वर के साथ कहता है कि हमारे पास भारत की वैक्सिन आ गई है हमारे पास भारत की बच्छे नाली है हम सब तो बादू है कि दुनिया के बड़े-बड़े अस्पताल में भी है बड़े-बड़े लोग भी जब आपरेशन कराने जाते हैं कोई बड़े मेजर आपरेशन के लिए और आपरेशन थेटर में जाने के बाद पट्रिया सुनरून के पहले उसकी आखे ढूंती है कि कोई हिंदुस्तानी डॉक्टर है कि नहीं है और जैसे ही एकाद टीम के अंदर एकाद भी हिंदुस्तानी डॉक्टर दिखता है न उसका विश्वास हो जाता है यहीं देश ने कमाया है इसका हम एक गर्व होना चाहिए और इसलिए इसी गर्व को लेकर के हम आगे करें इस कोरोना में जैसे बैस्वीक समंदों में भारत ने अपनी एक विश्व से पहष्चान बनाई है अपना स्थान बनाया है बैसे ही भारत ने हमारे फैडरल स्थ्चर को इस कोरोना के काल खंदों हमारी अंतर भूत ताकत क्या है संकट के समय हम कैसे मिलकर के काम कर सकते है इनकी दिशा में सब शक्तियां लगा करके हम कैसे प्रयास कर सकते है यह केंद्र और राज्य ने मिलकर के करते दिखाया है ना राज्यों को भी क्योंकि इस सदन में राज्यों की अपनी फ्लेवर होती है और इसलिए इस सदन में विशेश रुप से राज्यों का भी अभिनंदन करता हूं और कोपरेटिव फड्रलीजम को लाकट देने का काम इस कोरोना के संक्ट को अवसर में पलटने का काम हमारे सभी ने किया है इसलिए सब कोई अभिनंदन के अधिकारी है यहां पर लोकतंत्र को लेकर के काथी उपदेश दिये गए बहुत कुछ कहा गया और लेकिन मैं नहीं मानता हूं जो बाते बताई गई है देश का कोई भी नागरिक इस पर भरोसा करेगा भारत का लोकतंत्र ऐसा नहीं है कि जुछ की खाल हम इस प्रकार से उदेड़ सकते हैं ऐसी गल्पी हम न करें और मैं सिमान डेरिक जी की बात सुन रहा था बढ़िया बढ़िया शब्दों का प्रयोग हो रहा था धर्म पीच इंती मेडिटेशन हाउडिंग कि अब बंगाल की बात पता रहे है कि देश की बता रहे हैं स्वाफा भी के 2400 गंटे वही देखते हैं वही सुनते हैं तो वही बात साइज गल्ती से यहां बता दी हो कि कॉंग्रेस के हमारे वाजवा साथ भी काफी अच्छा बता रहे हैं और इतना लंबा खीच करके बता रहे हैं तो मुझे लग रहा है बस आप थोड़ी देर में ये इमर्जन्सी तक पहुंच जाएंगे मुझे लग रहा था थोड़ी देर में एक कदम बार बाकी है वो 84 तक पहुंच जाएंगे लेकिन वो वाज नहीं गए खेर कॉंग्रेस देश को बहुत निराश करते हैं आपने भी निराश कर दिया मालने से भापती जी मैं एक कोट इस सदन के सामने रखना चाहता हूँ और खास करके लोक कंत्र पर जो लोक शक उठाते हैं भारत की मुलभुत शक्ति पर जो शक उठाते हैं उनको तो मैं दिशे साग्र से कहूँगा इसको समझने का प्रयास करें हमारा लोक्तंत्र किसी भी माइने में वेस्टन इंस्टिटूशन नहीं है ये एक हूमन इंस्टिटूशन है भारत का इतिहास लोक तांत्रिक समस्तानों के उधरणों से भरा पड़ा है प्राचीन भारत में 81-81 गनतंत्रों का वरवन हमें मिलता है आज देश वाचियों को भारत के राष्टवाद पर चोड़ तरफा हो रहे हमले से आगा करना जरूरी है भारत का राष्टवाद ना तो संकेन है न स्वार्थी है और ना ही आक्रमक है ये सत्यम, स्वीवं, सुंद्रम के मुल्यों से प्रेवित है अनकोट अधरने सभावती जी ये कोटेशन आजादित भोच की प्रथम सरकार के प्रथम प्रधान मंतरी नेता जी सुभाश चंगर भोच और चंग योग है ये 125 विजेंति आज हम मना रहे हैं लेकिन दुर्भाश की इस बाद का है कि जाने अंजाने में हमने नेता जी की इस भावना को नेता जी के इन विचारों को नेता जी के इन आदर्शों को भूला दिया और उसका परणाव है कि आज हम हम को कोसने लग दे मैं तो कभी कभी हरान हो जाता हूँ दुनिया जो हमें कोई शब्द पकड़ा देती हम भी उसको पकड़ करके चल पड़ते हैं दुनिया की सबसे बड़ी देमोकरसी दुनिया की सबसे बड़ी देमोकरसी दुनिया की सबसे बड़ी देमोकरसी यह लोगतंत्र की जन्नी है हम सिर्फ बड़ा लोगतंत्र ऐसा नहीं है यह देश लोगतंत्र की जन्नी है यह बात हमें हमारी आने वारी प्यूरियों को सिखानी होगी और हमें गरवसी बात को बोलना होगा क्योंकि हमारे पुरवजों ने विरास्तर में दी है भारत की शासन ववस्ता टेमोक्रिस्ति है सिर्फ इसी वज़े से हम लोकतांत्रिश नहीं है भारत की संस्कृति भारत के संस्का भारत की पनन्पना भारत का मन लोकतांत्रीक है और इसलिए हमारी बगस्ता लोग तांत्रिक है यह है इसलिए यह है इसलिए नहीं है मूल कहम लोग तांत्रिक है इसलिए यह है और यह कसोटी भी हो चुकी है देशी आपात काल तो उन दिनों को याद की जिये नियाई पालिका का हाल क्या था मीडिया का क्या हाल था शासन का क्या हाल था सब कुछ जेल खाने में परिवर्टित हो चुका था लेकिन इस देश के संस्कार इस देश का जन्मन जो लोग कंत्र के रगों से रंगों से रंगा हुआ था उसको कोई हिला नहीं पाया था मौका मिलते ही उसने लोग फ्रुम्सर को पस्ता भी कहीए यह लोगों की थाकत यह हमारे संसकारों की थाकत है यह लोग तांत्रिक मुल्यों की थाकत है मुलता यह नहीं है कौन सरकार कौन सरकार में उसकी चर्चा नहीं कर रहा हूं और नहीं मैं ऐसी चीज़ों में अपना समय लगाने के लिए यहां आप लोगों ने मुझे बिठाया है हमें लोकतांत्री मुल्यों की रक्षा करते हुए आगे बढ़ना है आत्मनिर्वर भारत के सबन में भी चर्चा हुई मैं हमारे साती धर्मेंदर पुदान जी के बहुती अभ्यास पूर्ण और आत्मनिर्वर भारत के हमारी दीशा के है उसका भी ठाथ विस्त्रूत उन्हों ने बयान किया लेकिए एक बाद सही है कि आर्टिक शित्र में भी आज भारत की जो एक पहुच बन रही है कोरोना काल में दुनिया के लोग निवेश के लिए करस रहे हैं सारी बाते बाहर आ रही है लेकिन भारत है जहां रिकोर्ड निवेश हो रहा है सारे तथ्य बता रहे हैं का नेक देशों की अर्थस्तिती डामाडोल है जब कि दुनिया भारत में डबल डिजील ग्रोग का अनुमान लगा रही है एक तरफ निराशा का माहूल है तो हिंदुस्तान में एक आशा की करन नजार आ रही है यह दुनिया की तरफ से आवाज उठ रही है आज भारत का विदेशी मुद्रा भंडा रेकॉर्ड स्थर पर है आज भारत में अनुजबादन रेकॉर्ड स्थर पर है भारत आज दुनिया में दूसरा बड़ा देश है जहां पर इंटरनेट यूज़र है भारत में आज हर महीने 4,00,00,000 करोट रुपे का लेंदें डिजिटल ही हो रहा है युपिया के मातेम से हो रहा है युपियाई के मातेम से व्याद कीजिए यहां के इसी सदन के भाषन न सुन दा है रहा है दो साल तीन साल पहले है लोगों के मोबाइल कहा है डिकना कहा है लोग डिजिटल कैसे करेंगे यह देश की ताकत देखिए हर महिने चार लाग करोड रुपी है भारत मोबाइल फोन के इंदरमाता के रुप में दूनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश बना है भारत में रिकोर्ड संक्या में स्टार्ट अप्स यूनिकॉंस और जिसका विश्व में जय जयकार होने लगा है इसी धर्ति पर हमारी युवाद पीड़ी कर रही है रिन्यूबल एनेज्य के खेत्र में विश्व के पहले पांच देशों में हमने अपनी जगा बना ली है और आने वाले दिनों में हम उपर ही चड़ते जाने वाले हैं जल हो खल हो नभ हो अंत्रिक्षो भारत हर खेत्र में अपनी रक्षा के लिए अपने सामर्त के साथ खड़ा है स्थिकल स्ट्राइक हो या एर स्ट्राइक भारत की केपबिलिटी को दुनिया ने देखा है हादर इस हबापती जी 2004 में जब पहली बार में इस तदन में आया था इस परिसर में आया था और मुझे नेता के रुप में जब तुना गया था तो मेरे पहले भाशन में मैंने कहा था कि मेरी सरकार गरीबों को समर्पीता है मैं आज दुबारा आने के बाद दी यही बात को दोहरा रहा है और हम ना हमारी डायरेक्शन बड़ ली है ना हमने डाइलूट किया है ने डाइवर्ट किया है उसी बिजाज के साथ हम काम कर रहे हैं क्योंकि इस देश में आगे बढ़ने के लिए हमें गरीबी से मुक्त होना ही होगा हमें प्रयासों को जोड़ते ही जाना होगा पहले के प्रयासों होगे तो उसमें और जोड़ना ही पड़ेगा हम रुख नहीं सकते हैं जितना कर लिया भौत है नहीं रुख सकते हैं हमें और करना ही होगा आज मुझे खुशी है कि जो मुल्भूत आवशकता है इस ओफ निवीन के लिए और जिसमें साथ आत्मिशास बता होता है और एक बार गरीब के मन में आत्मिशास भर गया गरीब खुद गरीबी को चुनोती देनी की ताकत के थाफ खड़ा हो जाएगा गरीब किसी क्या मदद के महताज नहीं रहेगा तो मेरा अनुम हो रहेगा और इसलिए मुझे खुशी है दस करोर से ज़्यादा साउचाले बने 41 करोर से ज़्यादा लोगों के बैंक खाते खुशे गए 2 करोर से अधिक गरीबों के घर बने 8 करोर से अधिक मुप्त गैस के कनेक्शन दिये गए 5 लाग रुपे तक मुप्त इलाच गरीब की जिंदगी में बहुत बड़ी ताकत कम कर दो असी अनेक है उजना है जो गरीबों के जीवन में बड़लाव ला रही है नया विस्वास परदा कर रही है अब यह से भापती जी चुनोतिया है अकर चुनोतिया नहों होती ऐसा कोहीं कुछ नजर ने आएगा दुनिया का समरुद दर में समरुद दर उसको भी चुनोतिया होती है उसकी चुनोतिया अलग प्रकारती होगी है हमारी चुनोतिया अलग प्रकारती है लेकिन कए हमें यह करना है कि हम समस्या का हिस्सा बनना चाहते हैं कि हम समाधान का हिस्सा बनना चाहिए। बस ये पुक्ली से रेखा है। अगर हम समस्या का हिस्सा बने तो राजनीती तो चल जाएगी। लेकिन अगर हम समाधान का माध्यम बनते हैं तो राष्ट निति को चार चान दजाते हैं। हमारा दाई तो है हमें वर्तमान पीडी के लिए भी सोचना है हमें भावी पीडी के लिए भी सोचना है। समझ से हैं, लेकि मुझे विश्वास हैं, हम साथ में के काम करेंगे, आत्में विश्वास से काम करेंगे, तो हम धीतियों को भी बढ़ लेंगे, और हम इच्छित परिणाम भी प्राप्त कर सकेंगे, यह मेरा पक्का विश्वास है. आदरने सभापती की सदन में किसान आंदोलन की भरपूर चर्चा हुई है ज्यादा से ज्यादा समय जो बाते बताई गई वो आंदोलन के समन में बताई गई किस बात को लेकर गया अंदोलन ने उस पर सब मोन रहाएं आंदोलन कैसा है आंदोलन के साथ क्या हो रहा है यह सारी बाते बहुत बताईगे उसका भी महत्वा है लेगि जो मुल्भूत मार्थ है अच्छा होता कि उसकी विस्तार से चर्चा होती वैसे हमारे मान्य कर्षी मंत्री जी ने बहुत ये अच्छे रंग से कोई सवाल भी पूछे हैं उन सवालों के जबाब तो नहीं मिलेंगे मुझे खातली है लेकिन उन्होंने बहुत ये अच्छे रंग से इस विशे की इस सदन में करता की है मैं आदरने देविगोडा जी का बहुत आभारी हूँ तो उन्होंने इस पूरी चर्चा को एक गाम भी लिय दिया और उन्होंने सरकार के जो अच्छे प्रयास है उसकी सराना भी की क्योंकि वो किसानों के लिए समर्पित रहे हैं जीवन भाद और उन्होंने इस सरकार के प्रयासों की सारा सदाना भी की और उन्होंने अच्छे सुझाव भी दिये मैं आदरने देविगोडा जी का रजे से आभाल व्यक्तर करता हूँ आदरने सभाब देगी खेती की मुल्भू समस्या क्या है उसकी जड़े कहा है मैं आज पूर्व प्रधान मंत्री चोधरी चरंशी जी ने जो विस्तार से वो बताया था उसी का जिक्र करना चांथा बहुत लोग हैं जो चोधरी साब की विराशत समाने का गर्ब करते हैं वो जरूर इस बात को समझने का शाइट प्रयास करेंगे वो अक्सर 1970-71 जो अग्रिकल्टर सेंसस हुआ था उसका जिक्रों की भाषण में हमेशा आता था और उलेकर लेकर लेकर चोधरी चरंशी की ने क्या कहा था उनका कोट है किसानों का सेंसस लिया गया तो 33% किसान ऐसे हैं जिनके पास जमी दो बिगे से कम है दो बिगे नहीं है दो बिगे तक है दो बिगे से कम 18 फिस्दी जो किसान कहलाते हैं उनके पास दो बिगे से चार बिगे जमीन है यानि आदा हेक्टर से एक हेक्टर ये 51-50 किसान है ये चाहे कितनी महनत करे अपनी छोड़ी सी जमीन पर इनकी गुजर इमानदारी से उसमें हो नहीं सकती ये चोदरी चरण सिंग्जी का कोट है छोटे किसानों की दैनियस्थिती चोदरी चरण सिंग्जी के ये बहुती हमेशा फीड़ा देती जी वह हमेशा उसकी चिंता करते थे अब आगे देखे ऐसे किसान जिनके पास एक हेक्टर से भी कम जमीन होती है 1971 में ये 51 परसंट थे आज 68 परसंट हो चुके है यानि देश में ऐसे किसानों के संख्या बढ़ रही है जिनके पास बहुत थोड़ी सी जमीन है आज लगू और सिमान किसानों की मिलाएं तो 86 परसंट प्रसंट किसान ज्यादा किसान के पास दो हेक्टर से भी कम जमीन है और ऐसे किसानों के संख्या 12 करोड है क्या इन बारा करोर किसानों के प्रति हमारी कोई जिम्यवारी नहीं है, क्या देश की कोई जिम्यवारी नहीं है, क्या हमने कभी हमारी योजनाओं के केंद्र में इन बारा करोर किसानों को रखना पड़ेगा के नहीं रखना पड़ेगा, ये सवाल का जवाब, चोधरी चरंसींज जी हमारे लिए छोड़ करके गए हैं हमें जवाब को डूंडना होगा हमें 14 सभी संधिंजी को सची स्रधान ली देने के लिए इस काम के लिए जिसको जो सुझे जिसको मोका मिने समय करना होगा कब जाकर करके हम कर सकते हैं अब पहले की सरकारों की सोच में छोटा किसान था क्या है अगर एक बार हम थोड़ा सोचेंगे तो धान आएगा मैं आलोचना के लिए नहीं क्या रहा है लेकिन हमने सच मुझ मैं हम सबने सोचने क्या वश्यक्ता है जब हम चुनाव आते ही एक कारकम करते हैं कर्जमाफी अब वो किसान का कारकम है कि बोट का कारकम है वो तो हिंदुतान में हरको भली ब्याती जानता है लेकिन जब कर्जमाफी करते हैं तो छोटा किसान उससे बंचित रहता है उसके नसीब में कुछ नहीं आता है क्योंकि कर्ज माफी जो बैंक से लोन लेता है उसके लिए होती है छोटा किसान के बेठार अपने के खाता नहीं वो काल लोन ले ले जाएगा हमने छोटे किसान के लिए नहीं किया है भले ही हमने राजनिती कर दी हो एक दुए कर्जमीन वाले किसान इसके पास बैंक का खाता भी नहीं है न उकर्ज लेता है न कर्जमाफी का फाइदा उसको मिलता है उसी प्रकार से पहले की फ़सल बीमा योज़ना क्या थी एक प्रकार से वो बीमा जो बैंक गारंटी के रूपने काम करता था और वो भी छोटे किसान के लिए तो नसीबी नहीं होता था वो भी उनीक किसानों के लिए होता था जो बैंक से लोन लेता था और उसका इंशांस होता था तो बैंक वालों को भी एक विश्वाद होता था चल जाता था आज दो हेक्टर से कम कितने किसान होगे जो बैंक से लोड़ सिंचाई की सुविधा सिंचाई की सुविधा भी छोटे किसान के नसिब नहीं हुए बड़े किसान तो बड़ा बड़ा पंप लगा देते थे टूब बेल कर देते थे और जो दाम मांगे वो दाम देना पड़ता था। यूरिया, बड़े किसान को यूरिया पुराप्त करने का को तो आपने बिजा। छोटा किसान को राद राद लाइन में खड़े रहना पड़ता था, उस पर डंडे चलते थे, और कभी-कभी तो देचारा यूरिया के बिना घर वापिस लोड़ जाता था, ये हम छोटे किसानों के हाल जानते हैं। 2004 के बाद, हमने कुछ परिवर्तन की रहा हमने फसल भी मायोजना का दाएरा बढ़़ा दिया, ताकि किसान, छोटा किसान भी उसका फाइड़ा लेसे कि, और बहुत मामुली रकम से ये काम शुरू किया, और पिछले चार-पांच साल में फसल भी मायोजना के तहर नब्वे हजार करोड रुपिये, इस उत्या कम नब्वे हजार करोड रुपिये, उसके क्लेम किसानों को मिले हैं, सार्ज मापी से भी आंकड़ा बड़ा हो जाता है, छोटा किसानों को किसान केडिक कार, हमारी किसान केडिक कार हुए, लेकिन बड़े किसानों तक गए, और वो बैंक्स से बहुती कुटराइजों फुराज़ों में जीरो परसंट से द्याट्शिम उनके पॉरिकोई जो क्रमधा वय्पार होता था पैसे वहां भी लिए जाते छोटे किसान के नसीब में ये नहीं था हमने ताहिए हन्दुताई के हर किसान किसान क्रेडित कार देंगे इतना ही ने हमने उसका तो धारा फिशर्मेन तक भी बना दिया ताकि वो भी इसका फाइटा उटा सके और कौने दो करोर से ज़्यादा किसानों का किसान क्रेडित का काम पहुँच चुका है और बाकी भी राज्यों से आगरे कर रहे हैं तक लगातार उसको आगे बढ़ाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा किसान इसका लाप उटा सके और राज्यों की मदद जितनी ज़्यादा मिलेगी उतना ज़्यादा एक काम हो जाएगा उसी प्रकार से हम एक योजना ले आए प्रदान मत्री सम्मान ने दी उजना सीधे किसान के खाते में और ये गरीब किसान की जिसके पास कभी इस प्रकार की मतर्द ने कोची है दस करोड ऐसे परिवार हैं जिन को इसका लाप मिल गया और अगर बंगाल में राजनीती आड़े ना आती तो बंगाल के किसान भी जूड़ गए होते तो ये आकड़ा उससे भी जादा होता और अब तक एक लाग पन्रा हजार करोड रुपिया इन किसानों के खाते में रहा है ये जरी छोटे किसान उनके पास गया हमारी सब योजनाओं के केंदर बिंदी में होता है हंडेट परसन के पीशे इरादा हमारा यही था कि गरीब से गरीब किसान तक भी यूरिया पहुचने में रिकावट ना हो यूरिया डाइवर्ट होता है बंध हो और उसमें हम सपर्ट ही हुए छोटे और सिमान किसानों के लिए हमने पहली बार पैंशन की सुविधा की यो हो जाए यह सिरफ एक रोड नहीं है यह किसानों की गाउं की जिंद्गी को बदलने का एक बहुत बड़े यस रिखा होती है और इसलिए हमने उस पर भी बढ़ दिया पहली बार हमने किसान रेल की कर्पुना की छोटा किसान का माल बीकता नहीं जा आज किसान रेल के अकार किसान उडान के द्वारा हवाई यहां थे अब जैसे हमारे नौर्टिश इतनी बढ़िया बढ़िया चीजे लेकिन ट्रांस्पोर्टेशन सिस्टिम के अभाव में वहां का किसान हमारा बेनिफेट नहीं ले पाता था आज उसको किसान उड़ान योजरा का लाग बिल दरा छोटे किसानों की परिशानियों से हर कोई परिचित है समय समय पर उनके ससक्तिकन की मांग भी उठी है हमारे आधनिया शदत्रुवार जी और कॉंग्रेस के बेरे हर किसी ने हर सरकार कुर्शी सुधारों की वकालत की है कोई पीशे नहीं है क्योंकि हरे को लगता है कर पाए ने कर पाए अलग बात है लेकिन होना चाहिए ये बात हरे की निकली हुई है और आज नहीं जब भी जहाते समने की हुई है और सुर्ण रावजी ने तो अभी एक बयान भी दिया कि मैं सुधारों के पक्ष में हूँ ठीक है पद्ददी के समयन में उनको में सवाल है लेकि सुधारों का विरोध ने किया है और इसलिए मैं समझता हूँ कि हमें इस विशे में हमारे साथ ही सिमान सिंधिया जी ने बहुत इच्छे डंग से कई पहलूँ पर इस कानून को लेकर के यहाँ पर यह सारी बाते पिछले देवदशक से लगातार चलते हैं हर फ़र्म में चली ऐसा नहीं है कि कोई अबार काड़े के बार में खार ने कहा है और हरे को लगाए को अब समय आगाया हो जाए अब समय आगाया यह ठीक है फुर्स्टो पामा कोई इधर उधर हो सकता है कोई यह दावा नहीं कर सकता है कि हमारे समय की सोच बहुत ही बढ़िया थी मैं भी दावा नहीं कर सकता हूँ कि हमारे समय क्यों सोच बढ़िया है दस साल के बाद कोई नई सोच आई ही नहीं सकते अज़ा नहीं होता है जी यह समाज जीवन परिवर्तर सीन होता है आज के समय हमें जो ठीक लगा चलो चले आगे सुधार करेंगे नई चीजों को जोड़ेंगे यही तो आप प्रगति का रास्ता होता है रुकावटे डाले से प्रगति कहा होती है और इसलिए लेकिन मैं हरान हूँ अचानक यूटन ले लिया भै ऐसा क्यों किया ठीक है आप आंदोलन के मुद्दों को ले करके इस सरकार को खेर लेते लेकिन साथ साथ किसानों को भी कहते है कि भाई बढ़ना बहुत जरूरी है बहुत साल हो गए अब नई चीजों को लेना पड़ेगा तो देश आगे बढ़ता है लेकिन अब मुझे लगता है कि राजवित इतनी हावी हो जाती है कि अपने ही विचार शूर जाते है लेकिन जो ये सब कर रहे हैं अच्छा है आदर निये डॉक्तर मनमौन सिंग की हमोजूद है मैं उनी का एक कोट आज बोट पढ़ना चाहता हूँ हो सकता है जो यूटन कर रहे हैं वो मेरी बात माने या ना माने मनमौन सिंग जी की तु बात जूरू मानेंगे there are other rigidities because of the whole marketing regime set up in the 1930s which prevent our farmers from selling their produce where they get the highest rate of return it is our intention to remove it is our intention to remove all those handicaps which come in the way of India realizing its vast potential at one large common market ये आदर्ने मनमौन सिंग जी का आदर्ने मनमौन सिंग जी ने किसान को उपज बेचने की आधादी दिलाने भारत को एक क्रिशी बजार दिलाने के शमन में अपना इरादा व्यक्त किया था और वो कामन कर रहे हैं और मुझे आदर्ने को गर्व होना चाहिए देखे मनमौन सिंग जी ने कहा था वो मोधी को करना पड़ रहा है गर्व है किजिए प्रीज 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 और मजा ये है कि जो लोग पॉलिटिकल बयान बाजू करता है उचल उचल करके उनके राज्यों में भी जब उनको मुझाविया है इसी मैंसे आधा जूरा कुछन कुछ किया ही किया है हर किसी ने यहाँ जो विरोध में दल है उनकी भी जहाँ सरकारे है वहाँ आधा जूरा कुछन कुछ को किया ही है कि उनको भी मालूम है यह रास्ते के दास्ता देए ही है और मैंने देखा इस चर्चा में लोग का जो स्पिरिट है उस पर किसी चर्चा नहीं हुए है शिका जिक तरीका ठीक नहीं था जल्दे कर दिया इसको ने पूछा यह रहता है वो तो परिवार में शाजी होते है तो भी फूबी नाराज हो करके गया दिये मुझे कहां बुलाया वो तो रहता है इतला मुझा बॉला परिवार है तो रहता ही है हम कुछ और बातों के और भी जान दे अब देखिए दूद उत्पादा किसी बंदनों में बंदा हुआ नहीं है न पशुपालक बंदनों में बंदा हुआ है न दूद बंदनों में बंदा हुआ है लेकिन मज़ा देखिए दूद के ख्षेत्र में या तो प्रावेट या कोपरेट दोनों ने काशी बड़ी मजबुत चेन बनाई है दोनों मिलकर कि इसकाम को कर रहा है और एक बेहत्रिन सप्लाइचेन हमारे बनीए इसको हमने जो अच्छा है उसको और ये मेरे काल में नहीं बना आप भी इसका घर्व कर सकते हैं मेरे काल से पहले बना हुआ है, हम दो गर्वा करना चाहिए है, फल सब्जी से जुड़े वैसाय में ज्यादातर बाजारों का सीधा संपर रहता है, बाजारों के दखल हट गई है, इसका लाब बिन रहा है, क्या डेरी वाले सफल सब्जी खरने वाले उद्यमी पशी पवालों की किसान क्या जमीन पर कब्जा हो जाता है, पशु पशु पर कब्जा हो जाता है, यह दूद बिकता है, पशु ने बिकता है, जी, हमारे देश में डेरी उद्योग का योगदान, क्रिशी अर्थ वबस्त ताके कुल मुल्य में 28 प्रतिशत से भी ज्यादा है यानि इतना बड़ा हम एग्रिकल्टर की चर्चाएं करते हैं इस पहलू को हम भूल जाते हैं 28 प्रसंट कॉंट्रिबिशन है और करीब करीब आठ लाग करोड रुप्य का कारोबार है जितने रुपय का दूद होता है उसका मुल्य अनाज और डाल दोनों मिला ले तो उससे जाड़ा है हम कभी इस तर्फ जद देते ही नहीं है पशुपालकों को पूरी आज़ादी अनाज और डाल पैदा करने वादे छोटे और सिमान किसानों को जैसे पशुपालक को आज़ादी मिली है इनको आज़ादी क्यों नहीं मिलने चाहिए और इन स्वालों के जबाब हम दूढेंगे तो हम सही राते पर चलेंगे आज़नी सभाबती जी ये बात सही है जैसा हम लोगों की इस वभाव रहा है घर में भी थोड़ा सा भी परिवर्थन करना हो तो घर में भी एक तनाव दूद चेर यहां के और रोठी टेबली यहां क्यों रहता है इतना बड़ा देश है और जिस प्रकार की परंपराओं से हम पले बड़े हैं तो यह मैं स्वाभाविक मानता हूं जब भी कोई नई चीज आती है तो थोड़ा बहुत रहता ही है हमारी हाँ कोई असंजम असामन जस्किस्तिती भी रहती है लेकिन जरह वो दिन किसी आत किजिए जब हरीत कांती की बाते होती थी हरीत कांती के समय जो कुछी सुधार हुए तब भी जो आशंकाय हुई जो अंदोरन हुए वेल डॉक्यमेंटेड है और देखने जैसा है कुछी सुधार के लिए सक्त फैसले लेने के उस दोर में शास्त्री जी का हाल यह और यह अवस्त यृवं कि अपने साथियों में से को क्रुशी मंत्रि बनने को तयार नहीं होता था। क्योंकि लगता था कि इसा है कि हाथ जल जाएगे और किषान माराज हो जाएगे तो घरितerem यह की खटना है और अंतमे worn तो जी को सी सुब्रमनियम जी को कृषी मंत्री बनाना परा था और उन्होंने रिफॉर्म्स की बाते की योजन आयोग ने उसका गिरोध किया था बजा देखिए बित्त मंत्रालाय सहित्पुरी कैमिनेट के अंदर भी गिरोध का स्वर उठा था लेकिन देश की भलाई के लिए सास्त्री जी आगे बढ़े और लेप पार्टी जो आज भाषा बोलते हैं नहीं वो युँ समय बोलते थे वो यही कहते हैं अमेरिका के इशारे पर सास्त्री जी एक कर रहे हैं अमेरिका के इशारे पर कॉंग्रेस ये कर रहे हैं सार्जा जी जीतना आज मेरे खाते में जमा है न वो पहले आपके या बेक वे था सब कुछ अमेरिका के एजेंट कह दिया जाता था हमारे कॉंग्रेस के निताओं को ये सब कुछ लेट वाले जो आज भाशा बोलते हैं वो उस समय भी उन्होंने यही भाशा बोली थी कुरूसी सुधारों को छोटे किशानों को बरबाद करने वाला बताया गया था देश भर में हजारों प्रदर्शन आविजीत हुए थे बड़ा मुमन चला था है इसी बाहूल में भी लाग बादूर सास्त्री जी और उसके बाद के सरकार जो करती रही उसी का परणाम है कि जो हम कभी पी यल चाप सबसी मंगवा करके खाते थे आज देश अपने किसान अपनी मिट्टी से पादा की चीज़े को पाता है रिकॉर्ड उत्पादन के बाउदूपी है हमाने कृशिक शेतर में समस्या है कोई इसे तुमना नहीं कर सकता है समस्या है नहीं लेकिन समस्याओं का समाधान हम सब को मिलकर करना होगा और मैं मानता हूँ कि अब समय ज्यादा इंतजार नहीं करेगा हमारे राम गोपाज जी ने बहुत य Αच्छी बात कही तो उन्हों ने कहा भी कुरोंड उकड़ाउन कोई संकर नहीं आने दिया और उसका सामुई पढ़ना मिला कि देश के पांस यह भंडा भरा रहा कि उपच की रिकॉर्ड खरीदी भी इस को रोना काल में हुई तो मैं समता हूं कि हमने नहीं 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 पांच कोचके आगे भंडा होगा और जैसा मैंने कहा कोई भी हम कई क स्टेटिक अवस्ता में जीने वाले लोग छोड़े हैं जी जब अच्छे सुझाव आते हैं तो अच्छे सुधार भी आते हैं और सरकार भी अच्छे सुझावों को और सिर्फ हमारी नहीं हर सरकार ने अच्छे सुझावों को स्विकार के यही तो लोगतने की परंपरा है और इसलिए अच्छा करने के लिए अच्छे सुझाओं के साथ अच्छे सुधाओं की तैयारी के साथ हम सब को आगे बढ़ना चाहिए मैं आप सब को निमंतर देता हूँ आईए हम देश को आगे ले जाने के लिए कृषिक शित्र की समस्याओं का समाधान करने के लिए आंदोलन कारियों को समझाते विए हमने देश को आगे ले जाना होगा हो सकता है कि शायद आज नहीं तो कल जो भी यहाँ होगा किसी ने किसी को यह काम करना ही पड़ेगा आज मैंने किया है गालिया मेरे खाते में जाने दो लेकिन इस अच्छा करने में आप जूड़ जाओ बुरा हो मेरे खाते में अच्छा हो आपके खाते में आओ मिलकर के चले और मैं लगातार हमारे कृसी मंत्री जी लगातार किसानों से बाचीत कर रहे है लगातार मिटिंग ये हो रही है और अभी तक कोई कोई तनाव पैदा नहीं हुआ है एक दूसरे की बात को समझने का समझाने का प्रयास चल रहा है और हम लगातार अंदोलन से जुड़े लोगों से प्राशना करते हैं कि आप अंदोलन करना आपका हक है लेकिन इस प्रकार स से बुजूर्ग लोगों वहां बैखें ये ठीक नहीं है आप इनको सब को ले जाएए आप आंदोलन को खत्मत कीजिए आगे बढ़ने लिए मिल बैटर की चट्रा करेंगे रास्ता खुले है यह सब हमने कहा है मैं आज भी इस सदन से माध्यम से भी निमन तर देता हूँ ये समय है इस समय को हमने गवा नहीं देना चाहिए हमें आगे बढ़ना चाहिए देश को पीछे नहीं ले जाना चाहिए पक्ष हो विपक्ष हो आंदोलर साथी हो इन सुधारों को हमने मोका देना चाहिए और एक बार देखना चाहिए कि इस परिवरतन से में लाग होता है किल में जहीं कि मारत को कि मंधिया अधिक आधुनिक बने हैं अधिक प्रतिसपर्दी होगी इसके लिए हमने प्रावधान किया है इतना ही नहीं, MSP है, MSP था, MSP रहेगा, इस सदन की पवित्रता समझे हम, जिनाची करोर से धीक लोगों को सस्ते में राशन लिया जाता है, वो भी कंटीनू रहेगा, इसलिए महरवानी करके भ्रम भलाने के काम में हम न चुड़े, क्योंकि हमको देश ने एक विशिष्ट जिम्मेबारी दी है, किसानों के आय बढ़ाने के जो दूसरे उपाए हैं, उन पर भी हमें बल देने के जरूर हैं, आबादी बढ़ रही हैं, परिवार के अंदर सदस् के संख्या बढ़ रही हैं, जमीन के टुकड़े शोटे होते जा रहे हैं, ऐस स्थिति में हमें कुछन को जैसा करना ही होगा, ताकि किसानी पर बोज कम हो, और हमारे किसान के परिवार के लोग भी रोजी रोटी कमाने के लिए, उनके लिए हमने, और अवसर उपलग दकरा आठी इनकी तकलीफों को दूर करने लिए, हमने काम करना होगा, और मैं मानता हूँ, कि हम अगर देर कर देंगे, हम अगर अपने ही राजनीती समीकरणों में फसे रहेंगे, तो हम किसानों को अन्दकार के तरप धकेश देंगे, तिरपा करके हमें उच्वल किसानों के आसना करता हूं, हमें इस बात की चिंता कनी होगी, अधानिय सभाबत देजी, देरी और पशुपालत हमारे कृषिक शेत्र के साथ बढ़ावा देनी के ज़रोत हैं, ताकि हमारा किसान पगबर हो, उसी प्रकारत इसी काम के लिए, हमने फूट एंड माउट डिसीच के लिए एक बहुत बड़ा भ्यान तना है, ताकि वो किसान को या पशुपालत, जो बायन लाज किसानी से जुड़ा हुआ रहता है, उसको भी लाग होगा, हमने फिशरी इसको भी अलग बल दिया, अलग मिनिस्ट्री बनाई, और बीस हजार करोड रुपिये, मज से संप्रदा यो बहुत जमीन की ज़रुट नहीं, अपने खेत के कौने में वो कर दें, तो भी साल में 40,000,000,000,000,000 लाग रुपिये, 200,000,000 लाग रुपिये कमाने का हो, और इसलिए हम स्वीट रिवाल्यूशन, शहत के लिए, हनी के लिए, उसी परकार चे बीवेक्स, दुनिया में बीव किसान के खेत में ही छोटी किसान होगा तो एक वाने में वह नई कमाई कर सकता है हमने इसको जोड़ना होगा और मदुमक्षी पारण के लिए को शैकड़ों एकर जमीन की जरूरत नहीं है वह आराम से अपने हां कर सकता है सोलर पंप सोलर हम कहते हैं अन दाता उर्जा दाता बने उसके खेत में ही वह अपने सोलार सिस्टेम से उर्जा भी प्यदा करें सोलार कौम चलाए अपनी पाने की आवश्यक्ता को पूरी करें उसके खर्च को बोच को बन करें और फसल एक लेता है तो दो लेता है तो तीन ल तरन मों बदल करना है तो बदल कर सके उसकी दिशा में हम जा सकते हैं और एक बात है भारत की टाकत ऐसी समस्याओं के समाधान करने की और नए रास्ते खुजने की रही है आगे भी खुलेंगे लेकिन कुछ लोग हैं जो बारत अस्तीर रहे अशांत रहे इसे लगातार पोश्चे से कर रहे हमें इन लोगों को जानना होगा हम यह न भूले कि पंजाब के साथ क्या हुआ जब बटबारा हुआ सबसे ज्यादा भुगतना पड़ा पंजाब को जब 84 के दंगे हुए लिए सबसे ज्यादा आंसू बहे पंजाब के सबसे ज्यादा दरदनाग गटनाओं का शिकार हुना पड़ा पंजाब को जो जम्मी कश्मीर में हुआ निर्दोशों को मौत के घाट उतार दिया गया जो नौर्दीश में होता रहा आए दिन बंबंदुग और गोलियों का कारोबार चलता रहा ये सारी चीजों ने देश को किसे ने किसी रूप में बहुत नुक्षान किया है इसके पीछे कौन ताक करते हैं हर समय हर सरकारों ने इसको देखा है जाना है परका है और इसलिए हमें उस जजबे से इन सारी समझाओं के सवाधान के लिए हम तेजी से आगे बढ़े हैं और हम यह न भूलें कि कुछ लोग हमारे खास करके पंजाब के खास करके शिक भाई जो दिमाज में गलत चीजें भरने में लगे हैं यह देश हर सिख के लिए घर्व करता है अगया कि देश के लिए क्या कुछ नहीं किया है उनका जीतना हम आदर करें उतना कम है गुरुवां की महान परमपरा और मेरा बागे रहा है मुझे पंजाब की रोटी घाने का अवसर मिलाया में और इसलिए जो भाषा उनके लिए कुछ लोग बोलते हैं उनको गुम्रा करने के जो लोग प्रयास करते हैं इससे कभी देश का भला नहीं होगा और इसलिए हमें इन दिशा में चिंता करने के आवश्यक्ता है हम लोग कुछ शब्दों से बड़े परिचीत है स्रम जीवी बुद्धी जीवी यह सारे शब्दों से परिचीत है लेकिन मैं देख रहा हूँ कि पिछले कुछ समय से इस देश में एक नई जमात पैदा हुई है एक नई बिरादरी सामने आई है और वो है अंदोलन जीवी यह जमात आप देखोगे वकिलों का अंदोलन है वो नह वहां नजर आएंगे स्टूडन का अंदोलन है वो बाहां नजर आएंगे मदूर्द का अंदोला है, वो महां नज़र आएंगे कभी परदे के पीछे, कभी परदे के आगे एक पुरी टोली है जी जियो आंदोलन जीवी है वो आंदोलन के विना जी नहीं सकते हैं और आंदोलन के से जीने के लिए रास्ते खो़ते रहते हैं हमें ऐसे लोगों को पहचानना होगा को जो सब बेगावे के पहुंच करके और बना आइडियोलोजिकल स्टैंड दे देते हैं गुम्रहा कर देते हैं नई नई तरीके ढूनो बता देते हैं देश आंदोलन जीवी लोगों से बचें इसके लिए हम सब को और ये उनकी ताकते उनका क्या है खुद ख़ड़ा भी कर सकते चीजे किसी की चल रही तो जागे बेड़ जाते वो अपना जितले जिन चले चल जाता है उनका ऐसे लोगों को पहचानने की बहुत आवर सेकता है ये सारे आंदोलन जीवी पर जीवी होते हैं और यहाँ पर सब लोगों को मेरी बात से आनंद इसलिए होगा कि आप जहाँ जहाँ सरकारे चलाते होंगे आपको भी ऐसे पर जीवी या अंदोलन जीवी होता है और इसलिए उसी प्रकार से एक नया मैं चीज़ देख रहा हूँ देश प्रकाटिक कर रहा है हम FDI की बात कर रहे है foreign direct investment लेकिन पर देख रहूँ इन दिनों एक नया FDI मैदान में आया है ये नया FDI से देश को बचाना जी FDI चाहिए foreign direct investment लेकिन ये ज़ो नया FDI मां नजर का आ रहा है ये नये FDI से जुरू बचना होगा और ये नया FDI है Foreign Destructive Ideology Foreign Destructive Ideology और इसलिए इस FDI से देश को बचाने के लिए हमने और जागरूत रहने की जरूत है आदेशनी सभावती जी हमारे देश के विकास के लिए ध्रामीन अर्थ बवस्ता इसका अपना एक मुल्य है ग्रामीन अर्थ बवस्ता हमारे आत्मंदिर भर भारत का एक एहम स्तम्भ है आत्मंदिर भर भारत ये किसी सरकार का कारकम नहीं हो सकता है और होना भी नहीं चाहिए एक सो तीस करोर देश वांशियों के संकल्प होने चाहिए हमें गर्व होना चाहिए और इसमें कोई दूइदा नहीं होनी चाहिए और महत्मा गांदी जैसे महापुरुसना हमें यही रात पर दिखाया था अगर हम वहाँ से थोड़े हट गए हैं तो वापिस उस पट्री पर आने की जुरूत है और आत्म निर्वर भारत के रिजास्ते पर हमको बढ़नाई होगा गांव और शहर की खाय को अगर हमें पाटना है तो उसके लिए भी हमें आत्म निर्वर भारत के और बढ़नाई होगे और बुझे भी समास है कि हम उन बातों को लेकर के जब आगे बढ़ रहे हैं तो हमारे देश के सामान ने मानमी का विस्वाद बढ़े जैसे भी प्रस्थतर काल के अंदर जल जीवन विशन की चर्था हो रही थी इतने कम समय में तीन करोड परिवारों तक घर में पीने का पानी पहुंचाने का नल कर्रेक्शन देने का काम हो चुका है आप मं दिलभरता तभी संभव जब अर्थवर्सा में सभी की भागीदारी हो है हमारी सोनल बेहन ने अपने भाशन में बेहनों बेटियों की भागी दरी पर फोकस करने की उन्हों ने विस्तार से चर्था की कोरोना काल में जाए राशन हो आर्थिक मदद हो या मुप्त गैस सिलिंडर सरकार में हर तरह से एक प्रकार से हमारी माताओं बहनों को असुविदा ना हो इसकी पूरी चिंता करने का प्रयास किया है और उन्होंने एक शक्ति बनकर कि इस चीज़ों को समालने में मदद भी किया जिस तरह इस मुश्किल परिस्तिति में हमारे देश की नारी शक्ति ने बड़े ठैलिये के साथ परिवार को समालना परिस्तितियों को समाला है कोरोना के इस लड़ाई में हर परिवार के मात्रों शक्ति की बहुत बड़ी भूमी का रही है आदू का मैं जितना चन्जवाद को रुपना कम बहन और बेटियों का होस्ना और मैं समझ नहूं का आत्में दिर भारत में एहम भूमी का हमारी माता ये बहने निभाएगे मुझे प्रजब इसमास से आज युद्व छेतर में भी हमारी बेटियों की भागीदारी बढ़ रही है नए जो लेवर कोड बनाए है उसमें भी बेटियों के लिए हर सेक्टर में काम करने के लिए समान वितन का हथ दिया गया है मुद्रा उज्णा से सब्तर प्रतिशत सब्तर प्रतिशत जो लोन ली गई है वो हमारी बेहनों के दोरा ली गई है याने एक पजार देए एडिशन करीब साथ कोड़ महिलाओं के सरभागेता से साथ लाग से ज़्यादा से ज़्यादा सेल्फ एल गुरुप आज आत्मनी भर भारत के प्रयासों को एक नई ताकत दे रहें है भारत की युआ शक्ति पर हम जितना जोर लगाएंगे हम जितने अवसर उनको देंगे मैं समगता हूँ कि वो हमारे देश के लिए भविश्य के लिए उजवर भविश्य के लिए मजबूत नहीं बनेंगे जो राश्टी एजुकेशन पॉलिशी आई है उस राश्टी एजुकेशन पॉलिशी में भी हमारी युआ प्यूडी के लिए नए उसर दिये देने का प्रयास को है और मुझे खुशी है कि एक लंबार से समय गया एजुकेशन पॉलिशी पर चर्चा में लेकिन उसकी स्विकृति जिस प्रकार से देश में हुई है एक नया विश्वास बदा किया है और मुझे विश्वास है कि ये नई एजुकेशन पॉलिशी नई राश्टी ए शिक्षा निती हमारे देश के लिए एक नए तरीके से पढ़ने का स्विक्षार को उनने की दिखा आगवा है हमारा MS MS sector रोजगार के सबसे ज़्यादा आउसर MS MS sector को मिल रहे है और जब करोना काल में जो स्टिमूलेस की बात हुई उसमें भी MS MS पर पूरा ध्यान दिया गया और उसी का प्रणाम है कि आर्थिक रिकवरी में आज हमारे MS MS बहुत बड़ी भूमी का निभा रहे हैं और हम इसको आगे बढ़ा रहे हैं हम लोग प्रारम से सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास का मंत्र रहने करके चल रहे हैं और उसी का प्रणाम है कि नौर्थ इस्टो या नक्सल प्रफाविक छेत्र दीरे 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 वहां हमारी समस्षाय कम होती जा रही है और समस्षाय कम होने के कारण सुक और शांती का आउसर प्रदा होने के कारण विकास की मुख्य धारा में ये हमारे सभी सांतियों को आने क आउसर मिल रहा है अब भारत के उज्वल भविश में इस्टन इंडिया बहुत बड़ी भूमिकानी भाएगा यह मैं साब देख रहा हूं और उसको हम मैं आदने गुलाब नभी जी को सुन रहा था वैसे भी बड़ी मुर्दूतां सम्मेतां और कभी भी कटू शब्द का उप्योग न करना यह गुलाब नभी जी की विशेस्ता रही है और मैं मानता हूं कि हम सभी जो शाउसदगन हैं उन्होंने उनसे यह सिखने जैसी चीज है और इसलिए मैं उनका आदर भी करता हूं और उन्होंने जम्मु कश्मीर में जो चुना हुए उसके तारीब की उन्होंने कहा कि बहुत लंबे समय से और उनका उन्होंने ये भी कहा कि मेरे दिल में जम्मु कश्मीर विशेसर स्वाबाविक भी है उनके दिल में यह होना पुरे हिंदुस्तान के दिल में जम्मु कश्मिर उसी भाव से भाव से भाव पड़ा हुआ है जम्मु कश्मिर आत्मन निर्वसर बनेगा उस दिशा में हमारा वहाँ पंचायत के चुना हुए BDC के चुना हुए डिडिशी के चुना हुए और इन सब के सनाना गुलाम नभी जी ने की है इस प्रसुंसा के लिए मैं आपका बहुत आभारी हूँ लेकिन मुझे दर लगता है आपने प्रसुंसा की मुझे विश्वास है कि आपकी पार्टी वाले इसको उचित स्पिरिट में लेंगे गलती से G23 की राय मान करके उल्टा लगर दे करोना के चुनावती प्रण दौर में सीमा पर भी चुनावती देने की कोशिश हुई हमारे बीज़ जवानों के होसले और कुशलता लगे सटिक जवाब दिया है हर हिंदुस्तानी के इस बात के करवा है मुश्किन परिस्तितियों में भी हमारे जवान डट करके खड़े रहे तमाम साथियों ने भी हमारे जवानों के शावरियों के सराना की है मैं उनका अभारी हूँ एले सी पर जश्तिति बनी है उस पर भारत का रूप बहुत फस्ट है और तेश को भली भाती देख भी रहा है और गर्व भी कर रहा है बार्डर इंफासक्टर और बार्डर सिक्रिटर को लेकर हमारी प्रतिविद्धता में किसी प्रकार की धील आने का सवाल ही नहीं होता है गुंजाईस ही नहीं है और जो लोग हमारा लालन पालन और हमारे विचारों का हमारा उच्छे देखते है वो कभी इस विशे में हमें सवाल ही नहीं करेंगे उनकों मालूम है हम इसके लिए डटे हुए रहने वाले लोग है हम इन विशों में कही पर भी पीछे नहीं है आदर्णिय सभापती जी इस सदन की उत्नम चर्चा के लिए मैं सब का धन्यवाज करते हुए आखिर मैं एक मंत्र का उलेक करते हुए अपनी वाने को मैं गराम दूँगा हमारे हाँ वेदों में एक महान विचार काप्त होता है वो हम सब के लिए 130 करूर देश वास्यों के लिए इस मंत्र अपने आप में बहुत बड़ी प्रेणा है वेदों का इस मंत्र कहता है अयूतो अहम अयूतो में आत्मा अयूतो अहम अयूतो में आत्मा अयूतम में चक्षु हू अयूतम सोत्रम अयूतो अहम यानि मैं एक नहीं हूं मैं अकेला नहीं हूं मैं अपने साथ करोरों मानवों को देखता हूं अनुखव करता हूं इसलिए मेरी आत्मिक शक्ती करोरों की हैं मेरे साथ करोरों की दृष्टी हैं मेरे साथ करोरों की स्रवन शक्ती कर्म शक्ती भी है आधनियों सर्वापती जी वेदों की इसी भावना से इसी चेतना से 130 करोड से जिक देशवास्चियों वारा भारत सब को साथ लेकर के आगे बढ़ रहा है आज 130 करोड देशवास्चियों के सपने आज हिंदुस्तान के सपने आज 130 करोर देशवासों की आकांख्षा है इस देश की आकांख्षा है आज 130 करोर देशवासों का भविश भारत के उजवल भविश की गारंटी है और इसलिए आज जब देश नीतिया बना रहा है प्रयास कर रहा है तो वो केवल ततकालिन हाली लाग के लिए नहीं लेकिन ए और 2047 में देश जब आजादी का शतक बनाएगा तब देश को नहीं उचायों पर ले जाने के सपनों को लेकर के नीव रखी जा रही है और मुझे भी स्वास है कि इस काम को हम पूरा करने में अवश्य सभल होंगे मैं फिर एक बार आधर राश्पती जी के बनन के लिए मैं आधर पूर्वक धनेवाद करते हुए उनका अभिंदन करते हुए सदन में भी जिस तरह चर्चा हुए और मैं बैसेट बताता हूं चर्चा का स्तर भी अच्छा था वातावरें भी अच्छा था यह ठीक है कि इससे कितने लाब होते हैं मुझ पर भी कितना हमला हुआ हर प इसके बैख कम से कम आपके काम तो आया देखिए आपके बन में इतनों कोरोना के कारण जादा जाना ना होता नहीं होगा फसे रहते होंगे और घर में भी प्रिट प्रिट प्रिश रपती होगी अब इतना भुश्णा इहां निकाल दिया तो आपका मन कितना हल्का हो गया आप घर के अंदर कितने खुशी चैन से समय बिताते होंगे तो यह आनन्द जो आपको मिला है इसके लिए मैं काम आया यह भी मैं अपना सव खागे मानता है और मैं चाहूंगा यह आनन लगातार लेते रहे हैं चर्चा करते रहे हैं लगातार चर्चा करते हैं सदन को ऑगाते हैं सदन को संदन को सबिसेता है ऑगातार चेह तो आपको अंदे कम वम ऐ सबस्टन को जीए क।ड़ फोगे करते हो इसान।यों इसारच विच्वा mortalश पीजिशिवा मंद में सबक्रिस अभाट रूषै क् परेचिई कृ डिफा मैं आपको परेचिवा, ट्सकी होह一 किसान अंदोलन पर राज्य सभा में बोले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी पीम सम्मान निदी युजना से सीधे किसानों के खाते में पैसे पहुचा आए सरकार ने किसानों के लिए कई कारे किये हैं किसानों के हित में कई जरूरी काम किये गए हैं राज्य सभा में प्रधान मंत्री का बयान उन्होंने का MSP है, MSP था और MSP रहेगा राश्टुपती के अभिभाशन पर तर्चा का जवाब देते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने किसानों का भी जिक्र किया और उन्होंने कहा कि MSP हमेशा रहेगा, किसानों के हिसे के लिए समय समय पर इस सरकार ने कई कदम उठाए हैं और उन्होंने किसानों से कहा है कि बातचीत के दर्वाजे हमेशा खुले हैं प्रधान मंत्री ने किसानों से ये भी अपील की कि आंदोलन उनका अधिकार है लेकिन कुछ वरद उनके आंदोलन में जो बैठे हुए इतने दिनों से उनकी लिए सहनुवूती प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी ने प्रकट की है और उमीद जताई है कि इस सवस्या का समधा प्रधान मंत्री ने का कि देश को गरीबी से मुक्त होना ही होगा जो छोटे किसान है जो गरीब किसान है उनके लिए सरकार कई कदम उठा रही है और ये क्रिशी कानून उनमें से एक है कि MSP को लेकर जा किसान एक तरफ कानूनी गैरंटी की मांग कर रहे हैं वही प्रधान मंत्री ने सदन में कहा है कि MSP था है और हमीशा रहेगा किसानों के उजवल भविश्य के लिए कामना करता हूँ प्रधान मंत्री का पयान राज्य सबहा में देश को गरीवी से मुक्त होना ही होगा भारत में आना जुट पादन रिकॉर्ड इस्तर पर है प्रधान मंतरी ने जो लोग आंदोलन कर रहे हैं उनके लिए कहा है कि कुछ ऐसे लोग है जो किसी भी तरह का आंदोलन हो उसमें पहुच जाते हैं ऐसे लोगों को प्रधान मंतरी ने आंदोलन जीवी की संग्या भी दी है झाल